ऐसे सात रीज़न जो ये बताते हैं कि पुरुष आजकल बहुत ज़्यादा अनफर्टाइल क्यों हो रहे हैं, क्यों वो बच्चा पैदा नहीं कर पाते, क्यों आईवीएफ की तरफ इतना रुझान बढ़ता जा रहा है, क्या ऐसी मिस्टेक्स हैं जो हम कर रहे हैं जिसकी वजह से हमारा स्पर्म क्वालिटी, हमारा वीर्य का नाश हो रहा है या वीर्य खराब हो रहा है, ताकि आप मैरिज के बाद एटलीस्ट प्रॉब्लम्स में ना जाएँ और आपको अपने बेबी के लिए इतना तरसना ना पड़े। तो ये सात गलतियाँ आज ही सुधार लो। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दो। मैं Dr. Neha Mehta पिछले दस सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ और मैं आपको देती हूँ सेक्सुअल हेल्थ सॉल्यूशंस। तो अगर आपकी भी ये हैबिट्स हैं ना तो कल को पछताना पड़ेगा, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखें और इसे शेयर ज़रूर करें। तो चलिए हम बात कर रहे थे ऐसी सात हैबिट्स जिसकी वजह से इनफर्टिलिटी हो जाती है पुरुषों में, वो बच्चा पैदा नहीं कर पाते, उनकी स्पर्म क्वालिटी या स्पर्म की मोटिलिटी ख़राब हो जाती है, उसमें वो इतना काउंट नहीं रहता। तो सबसे पहला रीज़न है जैसे हम कहते हैं हमारा लाइफस्टाइल, क्योंकि लाइफस्टाइल बहुत इंपॉर्टेंट है। आप क्या खा रहे हैं, कितनी एक्सरसाइज कर रहे हैं, स्मोकिंग अल्कोहल तो नहीं ले रहे हैं, आपका रात कितने बजे सो जाते हैं, सुबह कितने जल्दी उठते हैं, मेंटली कितना फ्री, तो लाइफस्टाइल कवर्स एवरीथिंग। अगर आपका लाइफस्टाइल सॉर्टेड नहीं है, ज़्यादा बैठते हैं, बाहर बाहर जाना नहीं हो रहा, धूप की कमी आ रही है, तो ये कुछ मेजर रीजंस हैं जिसकी वजह से आपका लाइफस्टाइल कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है। तो अपने लाइफस्टाइल को करेक्ट रखें, एक प्रॉपर रूटीन शेड्यूल बनाएँ जिसके अंदर आपकी बॉडी भी रिलैक्स हो पाए, आपकी नींद भी पूरी हो पाए। दूसरा बड़ा रीज़न है जिसकी वजह से कहीं ना कहीं आपको इनफर्टिलिटी हो जाती है कि आप स्ट्रेस लेवल को मैनेज नहीं करते, जो मैंने लाइफस्टाइल में सबसे ऊपर रखा है। अगर आप बहुत ज़्यादा एंशियस हैं, बहुत ज़्यादा घबराहट आपको रहती है, आप टायर्ड रहते हैं, थके हुए रहते हैं, कुछ नया करने का मन नहीं करता है, होप खो चुके हैं, कोई भी टेंशन है तो वो सर से जा नहीं रही है, रिलेशनशिप में खुश नहीं है, अपने बच्चों के लिए पेरेंटिंग में खुश नहीं है, आप अपने पेरेंट्स के साथ अच्छा टाइम नहीं दे पा रहे, फ्रेंडशिप्स बहुत ज़्यादा बिल्कुल फ्लरिश नहीं है, ब्लूम नहीं है, तो ऐसे में भी आपका जो स्ट्रेस लेवल है, कई लोग कहते हैं हमें स्ट्रेस नहीं है, बट स्ट्रेस हम सबको किसी ना किसी लेवल पे है, बट वो ज़्यादा है या नहीं है, वो कितना इम्पैक्ट कर रहा है उसको ध्यान देने की ज़रूरत है। तीसरे नंबर पे मैं रखती हूँ इन्वायरमेंटल फैक्टर्स, जैसे इतना पॉल्यूशन है, स्ट्रेस लेवल इतने ज़्यादा हैं, हमारे जो स्मॉग स्मोक है वो बहुत ज़्यादा है, कहीं ना कहीं ये जो इन्वायरमेंट है ना जिसमें हम आज हैं, ये उतना प्योर या उतना सस्टेनेबल नहीं है, इसलिए लोगों को ज़्यादा इनफर्टिलिटी इश्यूज हो रहे हैं। फिर हम बात करते हैं डाइट की। डाइट में आप बहुत ज़्यादा बाहर से खाते हैं, बहुत ज़्यादा ऑयली लेते हैं, बहुत आसानी से आप बाहर के फूड को स्विच कर देते हैं और घर वाला धीरे धीरे अवॉइड कर रहे हैं, फ्रूट वेजिटेबल्स उसमें नहीं है, ड्राई फ्रूट्स उसमें कहीं ना कहीं मिस हो रहे हैं, असेंशियल विटामिन न्यूट्रिएंट्स नहीं है, तो ये कहीं ना कहीं घबराने वाली बात है। इसके अलावा अनहेल्दी हैबिट्स हमारी, जैसे हम स्मोकिंग की बात कर रहे थे, बहुत ज़्यादा सेडेंटरी लाइफस्टाइल है, हम बहुत उठते नहीं हैं, बस ड्रिंक बहुत ज़्यादा है, वेप्स आजकल बहुत ज़्यादा कॉमन हो गई हैं। तो अगर आपके हैबिट्स सेडेंटरी हैं, आप बहुत ज़्यादा मास्टरबेशन कर रहे हो, बहुत ज़्यादा सेक्सुअल थॉट्स में हो, तो बॉडी का कहीं ना कहीं नुकसान हो रहा है और आपकी स्पर्म क्वालिटी इम्पैक्ट कर रही है। अगर आप भी कहीं ना कहीं फर्टिलिटी इशूज़ से गुजर रहे हैं, बेड पे टाइम ठीक नहीं है, आपको इरेक्शन इशूज़ हैं, तो एक चीज़ ऐसी है जिसे आप आंख बंद करके ले सकते हैं और वो है शिलाजीत। शिलाजीत सदियों से चलता आ रहा है एक ऐसा आयुर्वेदिक फॉर्मूला जो कि आपकी fertility issues, semen quality, sperm quality, timing on bed, stress level सब पे काम करता है। आपकी बॉडी के एक एक बोन, एक एक मसल के लिए शिलाजीत अच्छा है। अब आप जितना बैठ रहे हैं, चल फिर नहीं रहे, एक्सरसाइज को मिस कर रहे हैं, वो कहीं ना कहीं आपकी मेजर प्रॉब्लम है जो कि इश्यूज क्रिएट कर सकती है। साथ साथ आजकल मैरिजेस भी बहुत ज़्यादा लेट हो रही हैं। आप जब रिप्रोडक्टिव फेज में होते हैं फ्रॉम 15 टू 25, अगर मैरिजेस आप 30 ऑनवर्ड्स करेंगे तो ऑब्वियसली आपकी स्पर्म क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज़ होती है और आप बेबी के उस फेज़ में नहीं रहते कि आप मैरिजेस के बाद हाथों हाथ अपनी मर्जी से बेबी कंसीव कर पाएँ। इसलिए आईवीएफ की तरफ या आर्टिफिशियल मेथड्स की तरफ रुझान कपल्स का बढ़ रहा है क्योंकि मैरिज की एज बहुत ज़्यादा डिले हो रही है। इसलिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि अगर आप कहीं ना कहीं अपनी हेल्थ में, अपने स्पर्म क्वालिटी में, अपने बच्चा ना होने की वजह से परेशान है तो एक प्रोफेशनल कंसल्टेशन लेना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। किसी भी तरह के सेक्सुअल इश्यूज़ को सिर्फ दवाइयों पे निर्भर होकर नहीं छोड़ना है। ज़रूरी यह है कि आप डॉक्टर का कंसल्टेशन लें और सही प्रोडक्ट्स और सही सप्लीमेंट्स को अपनी डाइट में इंक्लूड करें। डॉक्टर कंसल्टेशन बुक करने के लिए www.drnehamehta.com आप मुझसे भी बात कर सकते हैं। और बहुत सारे वीडियोस के लिए हमारे साथ कनेक्टेड रहें, जुड़े रहें, ताकि नई नई चीज़ें क्या हैं या क्या इश्यूज होते हैं हम उसके बारे में डिटेल में बात कर पाएँ। आप चाहें तो मेरे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं।